नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperCoaching IAS by Testbook में। तो दोस्तों, हाल ही में हुए UNHRC की फिफ्टी फर्स्ट बैठक जो कि जेनीवा में चल रही है, उसमें इंडिया ने sri lanka को फटकार लगाई है। जी हां दोस्तों, इंडिया ने sri lanka को कहा है कि tamil मुद्दे पर क्विक रिजोल्यूशन करें, अब वक्त आ गया है जब इमीडिएट एक्शन लें और tamil इशू को रिजॉल्व करें। तो इस नसीहत भारत ने sri lanka को दी है। एंड यहीं पर आपको कहना चाहूंगा, कुछ देश जो इसमें से china एक प्रमुख देश है, वो sri lanka के सपोर्ट में भी आ गए हैं। यहीं पर एक tamil जानी मानी अखबार है जो कि लंदन से छपती है, उन्होंने कहा है ये जो देश जो sri lanka को इस वक्त सपोर्ट कर रहे हैं वो कोटरी ऑफ रोग नेशंस हैं। तो वो कौन से रोग नेशंस सो कॉल्ड हैं उन पर भी हम चर्चा करेंगे, वो भी देखेंगे। और china ने क्या कहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ बताऊंगा मुद्दा क्या है, 13th Amendment क्या है और इंडिया ने क्या कहा है। तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं sri lanka में 9 प्रोविंसेस हैं, जैसे भारत में स्टेट्स होते हैं वैसे ही sri lanka में 9 प्रोविंसेस हैं। पर हुआ यूं है कि इन 9 प्रोविंसेस में जो चुनाव होना था वो अगर आप देखें तो ये 3 साल पहले ही इनका टर्म एक्सपायर हो चुका है और इन प्रोविंशियल काउंसिल्स का चुनाव नहीं हुआ है। और इस वजह से ये जो 9 स्टेट्स में जो गवर्नमेंट होनी चाहिए, रादर जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट होनी चाहिए, वो डिफंक्ट हो चुकी है। और इंडिया ने इसी मुद्दे को उठाया है। तो फिफ्टी फर्स्ट सेशन ऑफ UNHRC की बैठक जेनीवा में चल रही है। इंडिया ने उसमें कहा है कि sri lanka के द्वारा मेजरेबल प्रोग्रेस नहीं किया गया है when it comes to the Tamil issues. तो sri lanka ने कहा है कि वो अब तक इक्विटेबल सॉल्यूशंस नहीं दे पाई है अपने ही देश के sri lankan tamils को। और इंडिया ने कहा है कि वक्त आ चुका है जब आप इमीडिएट एंड क्रेडिबल एक्शन लें with respect to 13th Amendment का full implementation and provincial council का चुनाव जो कि पिछले 3 साल से लगभग नहीं हो पाया है, तो उसके चुनाव भी लिए किए जाएं। तो यहां पर 13th Amendment क्या है मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। तो जुलाई 1987 में इंडो लंका एकॉर्ड हुआ था, जिसमें एक तरफ पीएम राजीव गांधी थे, दूसरे तरफ प्रेसिडेंट जे आर जयवर्धने थे। और उनके द्वारा पर्पस था कि जो एलटीटी के द्वारा जो सिविल वॉर चल रहा है उसको एक फाइनल कंप्लीशन हो, उसका सोल्यूशन निकले। तो वहीं से निकल के आया 13th Amendment. इसके अंतर्गत क्या किया गया, कहा गया कि वैसे तो sri lanka में यूनिटरी गवर्नमेंट थी, लेकिन कहा गया कि आप अपने यहाँ प्रोविंशियल काउंसिल्स के चुनाव करवाएं और जैसे सेंटर स्टेट में पावर डिस्ट्रीब्यूशन होता है कुछ वैसा ही sri lanka में भी पावर डिस्ट्रीब्यूशन करें और सारे 9 प्रोविंसेस की खुद की अपनी गवर्नमेंट हो एट अ फेडरल लेवल। इसमें से कुछ subjects like education, health, agriculture, housing, land, police, याद रखिएगा लैंड एंड पुलिस भी डिवॉल्व किया जाए प्रोविंसेस को, यानी कि स्टेट्स को ये सब्जेक्ट दे दिए जाएं। लेकिन हुआ यूं दोस्तों कि जो जहां तक बात है पुलिस एंड लैंड की पावर की, वो आज तक स्टेट्स को यानी वहां के प्रोविंसेस को नहीं दिया गया। और जहां तक बात है फाइनेंशियल पावर की, उस पर भी बहुत रेस्ट्रिक्शन लगा दिए गए हैं। और साथ ही साथ प्रेसिडेंट के पास बहुत ज्यादा ओवरराइडिंग पावर है, तो प्रोविंसेस के द्वारा लिए गए फैसलों को वो आसानी से ओवरराइड कर देते हैं, जैसे वीटो होता है कुछ इस प्रकार का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वजह से अगर आप देखें तो sri lanka को जो पावर डिवोल्यूशन स्टेट्स में होनी थी, प्रोविंसेस में होनी थी, वो नहीं हो पाई है। तो इसी में इंडिया ने कहा है कि हम हमेशा से यकीन करते हैं कि ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्शन एंड प्रमोशन के लिए इंटरनेशनल डायलॉग एंड कोऑपरेशन की जहां तक आवश्यकता है वो होनी चाहिए, लेकिन हमारा स-, लेकिन ये होना चाहिए यूएन चार्टर के प्रिंसिपल्स के द्वारा ही गाइडेड होना चाहिए। यहीं पर इंडिया ने कहा है कि हम चाहते हैं कि एक मेजरेबल प्रोग्रेस हो जहां पे श्रीलंकन गवर्नमेंट अपने कमिटमेंट्स को फुलफिल करे। कौन से कमिटमेंट्स? सबसे पहला कमिटमेंट 13th Amendment का फुल इंप्लीमेंटेशन हो। दूसरा, प्रोविंशियल काउंसिल्स को पावर जो डिवॉल्व करना है वो पावर डेलीगेट किया जाए। और तीसरा, प्रोविंशियल काउंसिल के चुनाव जो कि 3 साल से नहीं हो रहे हैं वो किए जाएं। इसी में इंडिया ने कहा है कि हम हमेशा से चाहते हैं कि जो सोल्यूशन निकल रहा है ये विद इन दी ये विद इन दी यूनाइटेड sri lanka के फ्रेमवर्क में ही निकले। हम नहीं चाहते sri lanka में कोई भी सेपरेटिज्म हो, हम चाहते हैं कि पीस एंड रिकंसिलेशन हो sri lanka, लेकिन sri lanka की जो अखंडता है, अक्षुण्णता है, वो बनी रहे और इसी के द्वारा sri lankan tamils के साथ भी हम जस्टिस, पीस, डिग्निटी प्रोवाइड कर पाएंगे। तो ये sri lanka के भी बेस्ट इंटरेस्ट में है, ये इंडिया ने कहा है। यहां पर आपको बता दूं दोस्तों, china ने क्या कहा। china ने कहा कि हम फर्मली सपोर्ट करते हैं sri lanka को, वो अपनी सोवरेनिटी एंड इंडिपेंडेंस को सेफगार्ड करता है और करना भी चाहिए। china ने कहा कि जितने भी रिलेवेंट पार्टीज हैं वो sri lanka के राइट को कि वो अपना डेवलपमेंट का क्या रास्ता चुनना चाह रहा है उस पे वो कहीं से भी कुछ भी बीच में ना आए और sri lanka को ये अधिकार दें कि वो अपना डेवलपमेंटल पाथ खुद से चुने। यहीं पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो tamil गार्डियन ने जिनको कहा है कोटरी ऑफ रोग ने, कोटरी ऑफ रोग स्टेट्स, ये china के सिवा Russia, Iran and North Korea हैं। यहाँ पे तो रशिया ने कहा है कि देखिए tamil, आप देखिए sri lanka में देखिए वहां पर कैसे अभी रिसेंटली इतने ज्यादा प्रोटेस्ट हुए, लेकिन पुलिस ने कोई स्टर्न हैंड यूज नहीं किया। वहां देखिए कितनी अच्छी ह्यूमन राइट्स है। वहीं नॉर्थ कोरिया ने तो कह दिया ये UNHRC तो देखिए एक प्रेशर ग्रुप है वेस्ट का, इसके बात को सीरियसली नहीं लेना चाहिए। और वहीं ईरान ने भी कहा कि कंट्री के इंटरनल मैटर्स में इंटरवीन करना गलत होगा। तो ये वो कंट्रीज हैं जिनको tamil गार्डियन ने कहा है कोटरी ऑफ रोग स्टेट्स। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। मेरा नाम kinjal चौधरी और आप यहाँ से टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके सिवा Testbook SuperCoaching आपके लिए लेकर के आए हैं सुपर टीचर्स। SuperCoaching के बारे में आपको बता दूं दोस्तों, 30 प्लस वीडियो कोर्सेज हैं सुपर टीचर्स के द्वारा, 550 प्लस मॉक टेस्ट हैं, 500 प्लस स्टडी नोट्स है, 1000 प्लस डेली लाइव क्लासेस हैं। इसके सिवा हमारे सुपर टीचर्स हैं जो कि ऑफलाइन UPSC CSE की टीचिंग में अपना नाम बना चुके हैं, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उनके द्वारा बनाए गए कोर्सेज आपको मिलते हैं, डेली लाइव क्लासेस तो हम ले ही रहे हैं, उसमें भी आप जरूर जुड़ें। इसके सिवा जो SuperCoaching की सब्सक्रिप्शन की कीमत है वो है 3000 प्रति माह UPSC CSE के लिए, और इसमें जब आप कूपन कोड kinjal यूज करेंगे तो आपको मिलता है 20% ऑफ। तो आप निश्चिंत होकर कोड यूज करें kinjal and become part of the SuperCoaching.